हाँ बच्चों आज मैं तुम सबको एक कहानी सुनाता हूँ बहुत समय पहले एक घना जंगल था एक पेड़ पर कबूतर रहता था और उसके सामने ही एक बिल में एक चीटी रहती थी एक दिन बहुत जोर की बारिश हुई और उस तेज बारिश में वो चीटी बैगए लेकिन उस तेज बारिश में वो कबूतर बहुत मस्ती में उड़ता रहा उसके पंक से टक्रा कर पेड़ का एक पत्ता तूटकर नीचे गिर गया तुरंत उस चीटी ने उस पत्ते पर चड़कर अपनी जान बचा ली भारिश रुखने के बाद वो चीटी कबूतर से जाकर बोली आपने मेरी जान बचाई है तो एक दिन मैं भी आपकी कोई ने कोई मदद करूँगी तब उस कबूतर ने कहा तुम तो जमीन में रहने वाली चीटी हो और मैं हवा में उड़ने वाला तुम इतनी छोटी सी हो मेरी क्या मदद कर पाऊगी और फिर एक दिन एक शिकारी ने उस कबूतर को निशाना बनाया जब उस चीटी ने उस शिकारी को देखा तो वो उसके पास आई और उसे जोर से काट लिया शिकारी का निशाना चूग गया और वो कबूतर बच गया एक च्छोटी सी चीटी होकर भी उसने इतनी बड़ी मदद की तो हम इनसान होकर उसे ज्यादा नहीं कर सकते। हम जब मुसीबत में होते हैं और अगर कोई उस वक्त हमारी मदद करता है तो हम उसकी कितनी भी मदद करें व कम होगी क्योंकि दूसरे की मुसीबत तो अपनी मुसीबत समझने वाला इंसान इंसान नहीं भगवान है अ मा अरी गनेश क्या मा ऐसे कैसे गिर गया है चलो बैठ जा तुझे पट्टी बांदेता हूं अब चल तु मेरा भाग क्यु उठा रहा है मुझे चोट लगी तो तुने मुझे पट्टी बांदी ना तो आज से तु अपनी चिंदा मत कर तेरी चिंदा मैं करूंगा ऐसे क्या देख रहा है आज से मैं चीटी और तू कबुतर चाल क्या हुआ रूख क्यूं क्या आइस क्रीम खानी है क्या हुँ खानी है तो चल खिलाता हूं एक और खाएगा एक और दोना अंकल तु यह सब क्यों कर दो चोट लगी तो तुने मेरे पैर पर पट्टी बांदी थी ना तु खाना दबे में और कितनी आंकल इसे सारी दे दो इनके पास बहुत सारी देचे जितनी खानी है खा बर्सकर यारे और खाना ए सीनु लेना देखते हैं या इसके पिगल रही है बस ऐसा ही है अपना ही गनेश अगर उसने कुछ ठान लिया तो कभी भी पीछे नहीं रखता है एक बार अगर किसी का इसने हाथ थाम लिया तो बहुत मुश्किल होता है इसे पीछा चुड़ा पाना और उम्र के साथ साथ इसकी ये हरकते भी बढ़ती गई आईए देखते हैं है नोथ है अगरयम क्यों के जाओं आई-खिंट नुढ करेंए आसी कि आ सरैंप्ष्य dou देदो बाबiciary देदो बाबी दो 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 बाबु दो दुबबाई से से सेंट लाया जापान से पावडर लापिभात देदो जी आपका पर्स क्यों बाबु ऐसे क्यों देख रहा हो पर्स आपका नहीं है क्या मेरी है तो फिर पर्स दिया फिर पैसे नहीं निकाल रहा है पर्स की किपा है बाबु जी देदो बाबू, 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 देदो बाबू को पहली बार देख रहा हूं तो भीख देंगे क्या अभे भीख नहीं नियाय दिलाऊंगा तेरे जिसे बंदे को ऐसा दिखना चाहिए इस लेटेस टाइब साहब साहब मेरी शकल ऐसी हो जाएगी तो कोई मुझे भीख भी नहीं देगा येस तुझे डॉलर मिलेगा भिखार सुपरस्टार साहब टी पीने का पैसा नहीं है तो इस चेंज की वज़े से तिरा रेंज और बढ़ जाएगा अब सुनना वहां जो गाना गारा तो फिर से गाना कोईन गिरने तक मेरी आवाज नहीं निकले कि पाबू आ यह ले पकड़ा इस इनमा दिखाऊ मामा सिनमा दि मामा सिनमाद दिखाऊ halo गहां हाँ हाँ गाना गाऊंगा तो चेंज मिलेगा यह सोचा था लेकिन लाइख चेंज हो जाएगी यह कभी नहीं सोचा था मैंने आपके लिए क्या किया था मेरे गिरे हुए पर्स को तुने मुझे लोटा दिया जब तुने मेरी मदद की तो मैंने तेरी मदद की हिसाब बराबर आपका नाम क्या है बाबुजी बंदे को गनेश कहते है निकनेम जैकी दाद गुड मॉर्णिंग जेंटलमें प्लीज सिट आउन आज आप लोगों की पुलीस ट्रेंणिंग कंप्लीट होने वाली है आज लास्ट क्लास है इसलिए एक इंट्रेस्टिंग केरेक्टर से मिलवाता हूं उसका नाम है वैरागी वैजाक सिटी का किंग वो किसी को नहीं दिखता है कहां रहता है किसी को भी नहीं पता इसका नाम है भवानी उर्फ बैगा एक जमाने में ये बैजाक सिटी का बड़ा गुंडा था 15 सल पहले इसे मार कर बैरागी बैजाक का किंग बना बैरागी ने भवानी को किस वज़े से मारा ये किसी को नही है कि इस संधिन जुम है अ इसे ने सुटाय है इसलिएchen नियां है अरे जो जो बार भाल मुइ आसे को नहीं ए यह यह जाब याज़ ए जाब में ए आजा है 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 हो जाबर मेरा नाम सामने आदाम है तो तुम वही होना जो मेरी दुकान पर काम करते थे मुझे बिल्कुल यकीन नहीं होना नहीं भाई भाई छोड़ दो मुझे मैं भी बड़ा होकर उसके जैसा ही बनुगा तु बड़ा तो होगा पर उसके जैसा नहीं बन पाएगा उससे भी बड़ा हो गया हूँ मैं बच्पन में तुने कहा था तो उसके जैसा बनेगा तम मैंने तुझे पागल समझा था बच्पन से ही तूसकी हरकतों पर ध्यान देता आ रहा है ताक कि तू पुलिस के हाथों में कभी पढ़ न जाए इसलिए पुलिस की ड्रिस पहन कर त तू वाकर बहुत महान इंसान है है आज से तू आज से ही तू इस वैजाग सिटी का अकेला किंग यह रहे इस किंग को तू रे कहता है मैं कौन हूं कल तक इस दुनिया को पता नहीं था लेकिन आज के बाद किसी को भी मेरे नाम के अलाबा कुछ भी पता नहीं होना भगवान हो उसके ना दिखने पर ही उसका डर होता है भगती होती है आज के बाद तू अब किसी को दिखाई नहीं देने वाला सिर्फ तेरा नाम सुनाई देगा सबको इसका मैं ध्यान रखोंगा भवानी का खुन करने के बाद बैरागी ने ऐसा पोस्टर पूरे बैजाक सुनाई देगी आकाशवानी का ये विशाखा पत्नम केंद्र है कॉंट्रेक्ट के विवाद के चलते बैरागी ने भावानी को माँ डाला शहर के गली-गली में गुंडगरती बढ़ती जा रही है साथी बैरागी का नाम भी फैलता जा रहा है किसी की नजर में नहीं आने वाला बैरागी बैजाग पर कबज़ा कर लिया है फिलहाल तो बैरागी गौन है कहा रहता है ये किसी को नहीं पता कौन सा डील कैसे करेगा उसके साथी कौन-कौन है ये भी नहीं पता इतने बड़े नेटवर्क को वो कैसे हैंडल करता है ये भी हमें नहीं पता उसके खिलाब बहुत सारे केस दर्ज हैं लेकिन हम उसे पकड़ नहीं पाएं इस बैरागी की वज़े से हमारा पूरा पूरा पुलिस डिपार्टमेंट परिशान है सर उसके बारे में इतना सुनकर उसे एक बार देखने की इच्छा है सर प्लीज डॉन्ट राइट क्योंकि जो भी बैरागी को देख लेता है वो बच नहीं पाता हालो हा पापा पंदर साल के बाद तु वैज़ाग सिटी गया है घर का काम तुमने अभी तक शुरू किया या नहीं पापा थोड़ा बीजी था इसलिए उसके बारे में भूली गया तुम कहां बीजी होगे मैं यह जानता हूँ इंग्लिश के हेल पी यह चार लेटर जब तक तु भूलेगा नहीं न तब तक सुद्रेगा नहीं समझ गया हाई हलो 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 उसका फोन ओन है फिर भी वो कोई बात नहीं कर रहा है देखो मेरी लाइफ की वाइफाई आखिर मेरा दिल कनेक्ट हो ही गया यह वाइफाई अगर वाइफ बन जाए तो लाइफ एक्दम सेट हो जाए बहुत अच्छा होगा बेटा ममा आप कल हम यहां लाइन पर हैं और तु वहां किसी और को लाइन मार रहा है हलो पापा ठीक से सुन बेटा माबाप की आवाज भी नहीं सुनाई दे रही है हुआ है हुआ है इस बारेश के बज़े से कई सिग्नल मिस्स नहों जाए कि अब कि क्या वाद ससुराल जाने के लिए रास्ता बहुत साफ नजर आ रहा है डाड़ी चलती हूँ हां कप्यूटर कल जा रही हो कराटे ग्लास यह क्या है बल्लवी लड़कियों को टीवी देखकर खाना पकाना सीखना चाहिए यह मार्शिलार्ट किस लिए बेटा टाइगर हिरन को सोसाइटी लड़कियों को हमेशा से कमजोर समझती रही है तुम इस साड़ी में तुम इदम परी लग रही हो तुम मेरे गालों को छूने के लिए बताव हुए जा रहे हैं तुझे क्यालता है तुझे कोई लड़किया मार नहीं सकती क्या ऐसे गॉस्षे में जब लड़कियां घूर के मुझे देखती है तो मुझे बहुत सुन लिया आज कल ये मेरी बात बिल्कुल नहीं सुनती तुमने कभी मेरी बात सुनी है क्या तुम सही कर रहे है यह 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 कहा चली गए गुद मॉनिंग गनेश अरे इसको तो मेरा नाम भी पता है मैं सब जानती हूं गनेश तुम हर पल सी सी जी डी कैमरे के जैसे मुझे द पीछे तुम्हारा लॉजिक क्या है लव का लॉजिक क्या होता है आई लव यू सो मच गनेश अरे पापरे फेस्बूक पर फ्रेंड डिक्वेस्ट करने से पहले इस ते मेरा लव एक्सप कर लिया अरे गनेश तेरी तो निकल पड़ी यार भाई गनेश ओ तेरी यह तो उस रखम तो सैना ही पड़ेगा ओके मडम आप जाए लगजा पीछे आईडी है क्या वोटर आईडी भी है मेरे पास अंदर वोटिंग नहीं फाइटिंग चल लिए जाना है क्या अरे बापरे मुझे गुलाब के फूल को हासिल करने के लिए लडाईयां लडनी होंगी चलो न अपरे यह गनेश वापस क्यों आया मुझे देखकर साला अपना मुझ छुपाने की कोशिश कर रहा है अरे वाह लगता है चला गया अच्छा उसने देखा नहीं नहीं तो मैसेज भेजा था पढ़ा नहीं मैसेज पढ़ा इसलिए तो रिसीव करने नहीं आया मुझे देखकर मुझे चुपा रहा था अरे नहीं मेरा सिक्का गिर गया था उसी को ढूंड रहा था चबनी की अकल यूज करना चोड़ और यह बता यहां क्या कर रहा है तुने मुझे पताया नहीं है अरे बचपन में तेरे पैर पे पट्टी माननी थी और तूने कहा था कि तू मेरी जिंदीकी बदल देगा लेकिन तू भाग गया और मुझे नौक्री करनी पड़ रही है एक बात बता मुझे ऐसा क्यूं लग रहा है कि तू मुझे ढूंटे ढूंटे आया नेगेटिव फैलो वो मेरे दिल की प्यास है और सीनो तू पानी की बोतल की तरह है मेरी मदद कर दे भाई फिर से मदद है तेरी मदद करूंगा तो तू फिर से मुझे चिपक जाएगा यह मुझे नहीं होगा तू किसी और को पकड़ ले मदद मत कर अंदर जाने का रास्त टो ही तुम मेने तेरे पैर बेंदेज लगाया था आज तुने मेरे पूरे शरी पेंडेज लगवा गश्या तुने मेरे लिए इतना किया वही काफी है क्या कहा सची मुचे कभी तू वानपीस सीनू हुआ करता था अज तू टूटा-पुटा मगर अलग सीनु है ओ तेरी यह आड़ा ठेड़ा किंग कों की शकल वाला कौन है यह यह यहां का इंचार्ज और ओफिस का मैनेजर भी अगर इसे तुन्हें मैनेज किया तो मेरे साथ रह पाएगा यह आफिस वाइटी लाने के लिए उठी चला गया क्या चल चल इसकी टोपी उतार यह तुम ममी के डमी कैसे बन गए है आपका सर्विस फास्ट करने के लिए मैं सर्विस आटो में बखे था बैटने के बाद पता चला कि ड्राइबर फुल टू नशे में है उसने आटो को डिवाइडर में चड़ा दिया फिर उसके बाद क्या हुआ मेरा पूरा शरीर डैमेज हो गया मतलब तुम अभी आट अफ सर्विस हो तो फिर यहां काम कौन करेगा मैं कर लूंगा सर तुम कौन हो बैए इसका फ्रेंड हूं सर मैं हूं गनेश लोगों की तकलीफ करता हूं लेस बड़ाया तकलीफ लेस करने पर तुम आफिस बाए कम स्पीड थोड़ी ज्यादा इसका काम तू क्यों करना चाहता है इसका एक्सिदेंट हुआ तो मदब तो करूंगा ना काम चोर दोस्तों कई बार देखें पर दोस्त के लिए काम करने वाला दोस्त मैं पहली बार देख रहा हूं घन्यवाद सर तुमारा करेक्टर बहुत क्ल कि लॉरी के सामने तो यह नीबू है और यह लॉरी को खीच के ला रहा है कुछ तो जोल लग रहा है मास्टर के बारे में तू नहीं जानता एक दिन मास्टर ने मालगाड़ी रोक लिया था फिल्मी तकनीक से मालगाड़ी का प्लेन को भी रोक सकते हैं क्या मतलब है तेरा यह फिल्मी तकनीक है बिल्कुल हॉलिवुड वाली अब यह एक दाव आलग टाइप की एंट्री करेगा जैसे हीरो करते है अब यह क्या कर रहा है इसको बोल रहा है यह तो रिंग मास्टर लग रहा है मास्टर इतनी बड़ी लॉरी को आपने अपने लेफ्ट हैंड से कैसे रोक लिया अरे बाबू यह तो मुझे कोई भाइस चरवाने वाला लग रहा है इसे तो मैं चारा खिला-खिला के मारूंगा अपरे यह लड़की ती छोटी सी बात में असा रियक कर दिया है जब मैं मैं तो मर ही जाएगा अपनी इस प्यारी फिलिंग को अपने दिल में ही दबा के रखो एक स्पेस मत करो बेवी मास्टर मैं आपका परफॉर्मंस टीवीटी में देखा है लाइफ कभी नहीं देखा लाइफ में अगर एक बार लाइफ देखने मिल जाए तो इन लोग को भी कुछ नहीं आता है यहां किसी को कुछ नहीं आता हम जो बताएंगे वही कुंपु क्राटे टाकान मारलिन ब्रेंडो यस तेरी दुकान को अभी बंद करता हूं आजा परफेक्ट परफेक्ट आप बेटिंग करने का शौक है यह नए नड़का ओफिस बॉय है मस्टर क्यों बाई प्लीनिंग करने आ हो या फिर बैटिंग करने आ हो बाद चैटिंग कर रहे हो बाहर बेजो इसे अभी के अभी मास्टर मास्टर आपको भी पेन होता है पूस्ते हो अगर सही जगा लगा तो बुरुस्नी को भी पेन हो जाएगा डंडा पकड़ना भी आता है क्या तुम्हें आता है सर लेकिन डंडा गलत जगे पढ़ता यह नहीं पता था सर अरे तुम लोग दिशकासन बद करो पहले स यह दिन खराब है आज की क्लास कैंसल आज तो आप लेग मॉवमेंट सुखाने वाले थे नो वह वह व्यां नाइस मिटिंग यूँ नहीं है क्या मेरा भाइजा नहीं पर रखा हुआ है मैं तुमसे क्या क्या रही हूँ और तुम मुझसे क्या रहे हो क्या हम लोग भेजे क बारे में। बात करें हैं तुम्हीं क्लास को शोड़े ये हुजूर आप का फिगर एक्दम क्लासिक है, रहा मैं क्या कह रही हूं, तुम क्या कह रहे हो यही एक्सप्रेशन तो माफ कर देना पर यह याद रखना कि इसने मुझे होट किया है सुन लियाना सुना वाली के शराप है मैरागी का आद्मियों एलंगा करेने वाला कितने का यह पैकेट दस रुपे का भाई चल निकल लेकिन क्यू भाई यह यह दो भाई यह दो भाई यह शुदर शण डेडि नमस्टे आगा बाइब यह फिर शाहर ग्रेट जलाता है रहा है है लाइटर निकल भै अबे ऐसा गुरता काय रहा आंख निकालके आम्लेट बना दूंगा बैक और पता नहीं है क्या रहा है सभी है बॉस लाइटर मेड इन चाइना है क्या है सिग्रेट भी तेरी दूहां भी तेरा पी ले हैं अब बाइक के सालेंसर पे तलवार चुपा के रखते हैं क्या समस्ता है मैं डरूंगा पहलागी का अदमी हूँ डरूंगा नहीं रहा है हो गया वाटाइट चल दे चल आगे अफ्ता लेने का है कि यह रेड वाइन पी अरे गनेश तु हमेशा मुझे यही क्यों पिलाता है बच्पन में जब मेरा गला सूख रहा था तो तुन्हें अंगूर का ज्यूस पिलाया 20 साल बाद उसका क्या होगा वह सड़ जाएगा येस सड़कर उसका वाइन बनेगा अगर इसे पीओगे त तुझे धोके और दोस्ती के बीच का फरक ही नहीं मालो में माइन पीले समझ में आएगा नहीं यार मैं ऐसे नहीं पिऊँगा बिल्कुल नहीं देगा समझ गया ना यार वह अपने मैनेजर के जैसा दिख रहा ना जल्दी विर्चर पेट पाइन के यहां घूम रहा पिया अपनी डारलींग को अपना बना लूँगा एक बंच में कैसे पेड को मार के गिजाते है ताली बजाओ आपने इतने बड़े पेड को कैसे दोड़ा मास्टर इसे तो असली पेड और नकली पेड का फरक नहीं पता है यह रूली ग्रेट मास्टर आपकी बॉड़ी तो बिल्कुल ब्रैट पिट चैसी है लेकिन छोटा सा मास्टर आप यह बताई आपने इतने बड़े प्लेड को केसे किरा दिया मास्टर कराटे से सब हो सकता है यह तो कुंग फु था ना कराटे कुंग फु ताइकंडो मार्लिन ब्रैंग्ड यह तो हॉलीवड एक्टर है वह भी मेरा शिश है तुम्हें मर्शनाट के बारे है आपको दंडा अट्स पता है यह आखिर तुम यह करने क्या हो रूल नंबर फॉर्टी-फॉर के हिसाब साब को ग्यारा बज़े जूस पिना है तो दो ना अभी ग्यारा नहीं बज़े तो फिर क्यों आए हो देने के लिए रूल है लेकिन आने के लिए नहीं है तुम्हें क सब्सक्राइब करें तो क्या हो टाइम पर जूस नहीं प्योंगे तो क्या हो जूस को खतम करके से चलता करता हूं इधर ले क्या सर्जी रूल नंबर 33 के हिसाब से मुझे आपसे तीन फूट दूर रहना चाहिए है ना तुम अहीं नहीं मास्टर नेक्स रोल आपको नहीं मास्टर तो फर क्लास का अब ही तो यह नहाएंगे अपनी बांधेंगे खेर आएंगे वाट कर लोग चले गए अब कुछ बोलो ना Ha वो क्या है ना मेरा अलग क्लास है तो यह क्लास मेरी समझ में आता तुम्हें सेंस है क्या लाइसेंस भी है मेरे पास मैं सेंस कह रही हूं और तुम लाइसेंस की बात कर रहे हो जब सेंस होता है तभी दो लाइसेंस देते है ना नॉंसेंस उसमें भी सेंस चुपा डूंड के लो बात कर लो मैं हूँ गुरुओं का गुरू जोतिश में पारंगत भूत भविश वर्तमान बताने वाला जो हुआ वो बताऊंगा जो होने वाला है वो भी बताऊंगा ओ साम आपके चेहरे पर जो फायर है उसे टायर के पीछे छुपाने की कोशिश मत कीजिए जैसे आप दिख रहे हो वो हो नहीं और असल में आप जैसे हो वो आप दिख नहीं रहे गुरू की शबत खाके कहता हूँ आपकी जिन्दगी में अब मुसीबत आने वाली है क्या बखवास कर रहा है जाकर अपना काम देख मैं अपना काम ही कर रहा हूं इसे हलके में मत लो कि देख लिया आपने साब कवा भी काउं काउं करके कुछ कहना चाह रहा है हां हां बताओ मैं सुन रहा हूं हां हां आपकी जिन्दगी में बैड टाइम की शुरुवात हो चुकी है जिन्दगी का पहिया चित्र-विचित्र तरीके से घूमने वाला है और जो पहिये को पहिया यह बैरागी कहा मिलेगा बैरागी मुझे नहीं पता अरे बैया सुनिया न यह बैरागी कहा मिलेगा नहीं पता क्या बोल राता था तु बीडी पीना बोड़ी के लिए हानी का रागा रागी कि यह कोई आवाज नहीं करेगा बैरागी का आपका फोटो चाहिए एक बिड़ रेडियो के आता हूं है अभी लो भाई मेरा फैवरेट नमबर मुझे जेल के सेल में आपकी वांटेड वाली फोटो नहीं अपने सेल से सेल्फी लेनी है अब बाई गलव समझ लिया मुझे बच्पन से कुछ ऐसी आदाता है पकड़ वह क्या है ना मैं वार्ड मेंबर के लिए चुनाओ में खड़ाओं मेरा निशान हांडी है अगर आप मेरी मीटिंग में बैटके फोटो खीचवाएंगे तो उस निशान को देखकर लोग मुझे बोट देंगे बालेट बॉक्स म अब आटोमाटिकली आएगा अगर खाना पकाना हो तो लगानी पड़ती है अगर वो दस मिनिट लेट हुआ तो इसमें तेरा बटर चिकन बन जाएगा मुझे मुझे मुर्गा समझाए क्या बहरागी का अदमी हूँ अगर तुम्हें इतना जल रहा है तो फुदक के बाहर आजाओ ना जल्दी से किसी को कॉल नहीं किया तो मुर्गा बनाके खा जाएगा यह मेरा हेलो अबे ओ कंट कजूरे वक्त से पहले पैदा होने होले का अबे तु है कौन अबे तो अबे या में मुर्गा बना हूँ तु मेरा इंट्रोडक्शन बूच रहा है अबे बैस भी तुछ से गोराई होगा भै सड़क से गुषर जा तो तेरी गन से लोग चकर का के नीचे अब है अब हम कोई फिल्म देखने नहीं जा रहे है भाई के पास आ रहे हैं अभी तुझे पता चलेगा है अब चल अब चल अरे वापरे कहीं गलती से नंबर भाई को तो नहीं लग गया था फिर से एक बर कोशिश करता हूं यहीं कहीं बज रहा है अब करा कि बच्पर में मेरे माँ बात स्कूल टीच ए के बोल इसलिए तो नीचे जल रहा था लेकिं ने रहा तो दिल रहा हो हुआ इसे वे हांडी के साथ उठाके लिए चाल अब कि अब कि अब कि अलो तो बैरागी का है अब असुन तुम बाहर बैरागी के बारे में पता कर रहा था ने इसलिए भाई ने तुझे बुलाया है बैरागी कि धर एए ऐसा पबलीक में पूछता हुआ अब बता अब बता अब अब मेरे बाप को मारम मैं उससे खतम कर दूंगा उसके खौन से पीदा के फोटो पे तिलक लगाऊंगा उसके गुरसी पे कबजे का इंतिजार तुम्हें 15 सालों से कर रहा हूं वाह क्या मक्सद पाला है तेरी वजह से हमें खत्रा है तू अपनी इंक्वाइरी बंद कर दे उसके फोटो के जरीए इंक्वाइरी करके उसे ढूंड़ता हूं उसे खतम करते वक्त तुझे बुला लूँगा पूरी फिल्म लाइफ देखना थोड़ा कॉपरेट करना फोटो दिखा तलाशिले यह फोटो बिलकुल उसी की है जा के ठोग डाल उसे ठीक है अगर मुझे टपका दिया तो तुझे बैरागी से कौन मिलाएगा हम दोनों का दुश्मन एकी है दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है प्लीज यार फोटो दिखाना फोटो दिखाऊं तो मुझसे पहले उसे टपका दिखा हाँ उसे मारने वाला कोई भी हो उसके मरने के बाद कूरसी मेरी होगी तुझे बदला लेना है तो तु ले उससे लेकिन याद रखना तु अकेले नहीं मार पाएगा पीना मेरी मदद के आजसे हम दोस्त हो जिसकी कोई मदद नहीं करता उसकी उपर वाला करता है चल साथ में डूंड़ते हैं उसे अरे बच गया वेटा उसके सामने आपका सर्जुकाने मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया वेरागे के मिलने तक इसकी ज़रूरत है बस वे मिल जाये उसके साथ साथ इसे वी काट डालें तो कि इसे देख के तुमें क्या समझ में आया यही कि आपको मच्छदानी की जरुरत नहीं है मास्टर इसको शॉटकाट लॉगकट नहीं समझ में आया इसको अटोमेटिकली डरेट गयर में डालना होगा यह तुमें तलवार लग रही है क्या नहीं यह हमारी खांदानी अगर बत्ती पुराने जमाने में चाइना के लोग टेंगू की डर से घर के अंदर जाके छुप जाया करते थे हमारे दादा जी तलवार लेकर लाखों मच्छों का सर काट कर चाइलीज लोगों की जान बच मार्मकला बहुत खतर राहिख और मक्छरों को मारने वाली बचेस्ता कर खेवाया में तुमीं सीखाने जा रहा हूं तल्वार को इस तरह से ऐसे पकड़ते दूस zm長 निकालना चाहिए कaking उससे इस तरह तरह से बराश दरवाजे पर नौक करके आना चाहिए धक्का देके नहीं क्या करना बल्माश मास्टर पेट पेट से नहीं मेरे पॉकेट से निकला है यह बता तु यहां आया क्यों है बता रूल नमर 64 में क्या है पूरे दिन में शाम के वक्त आपको चार बादाम खानी है यह लिए खा सब्सक्राइब यह दिन चाहिए रूल नीचे ब्रकेट में क्यूलिटी बादाम देना है ऐसा लिखा हुआ है तो टेस्ट करने के लिए मैं यह दून्हें को घाली रूल का लिए पल्सक्ती चाहिए तर रूल के इसाप से शार लाने ग्लेंश कंद है लिए ना क्यों मेरे ज फॉलो कर रहा हूं मैं इजद्दार परिवार से हूं इजद्दार परिवार और तुम कौन सा रूल फॉलो कर रहा है अगर कोई नौ फीट के फास्टले पर आपके करीब आता है तो मेरा काम है एक नजर उस व्यक्ति को देखना तो जब एक आख बंद करके देखता हूं तो सर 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 थोड़ी दिर पहले यहां एक आदमी बैठा हुआ था बता सकते हैं वो कहां किया काउन यही है वो आदमी यह कौन है और तुम कौन हो मुझे क्या मालूम मुझे परिशान मत करो आख सर सर प्लीज बताए यही रिजा यह कहान नहीं बता है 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 आख यह यहाद अहों है आख यह है अज़ा मेरे प्यारे चाइनीज नूडल्स हो इतने दिनों से मैंसे में हुकूब समझ रहा था कि अज़ा था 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 क्यों रहा है आप ठंड लग रही है ना तलवार है पर इसे आपको क्या थकलिफ त्रीडी में तुझे देखा है मुझे सच बता तुझे मार्शलाट आती है ना अरे नहीं नहीं मुझे फाइन एट साता अभी तुझे दीचे कर रहा था वह था था रहा था तो आपको क्या लगा मास्टर इसे फिरसे काट करके दिखा दो नहीं नहीं मैंने एक ही आरा में सारे कार्णामे दख लिया दो बारा नहीं देख रहा है मैं तेरी तरह ग्राफिक्स नहीं औरीजनल हूं यह साले चार मच्छर मेरी डार्लिंग को काट रहे थे इसलिए मैंने इन चारों को काट डाला मुझे तेरी नियत में अगर खोट नजर आई तो तेरी गर्दन धड़ से अलग कर दूंगा नेरे प्यार के मामले में उंग्ली म अच्छर कुछ ज्यादा ही है इस कोईल को जला के सोजा थीक है आश्मान भवा है हम तेरे बिन अहां तुमने मेरी क्लास में ना आने के लिए मास्टर को धमकी दी है ऐसा इस इंस्टिट्यूट में क्यों आए हो मेरे सपने पर तुमने पानी पेर दिया तुम्हारी के बीच पे गोल की पर जैसे आगए थोड़े दिनों पहले जो तूफान आया था तुम उस पे बच क्यों गए उस दिन में आट ओफ सिटी था मार दूंगी अगर ज्यादा बात की तो चुप रहो तुम जैसों से तो बात करना ही बेकार है ठीक है तो इनसे बात कर लो गने पैर, हार्ट, किड्नी, आपे, बोटे के सारे पार्ट्स खराव कर दीजिए गनेश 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 इसे क्या हो गया जी गनेश यूर फिनिश यहाई गनेश अरे तुझ नहीं हुआ ना मुझे लगा तू तो गया मैं रही बल्कि वो गई शारू खान के जैसा तुने मस्त अब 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 बाजी घर भी और डॉन भी तो अब तक बटर चिकन नहीं बना ते रहा पूरे पूलिस डिपार्ट्मेंट ने अपनी अपनी लाटियों से करके दो डाला मुझे आप ने मुझे इसमें घुसाया है उपर तो तोड़ फोड़ हो गए नीचे खाफाट बचाए भाई एक बाद बता उस दिन आपको कोई लेकर गया था कहा लेकर गया था तुमसे बहरागी को देखा है कि मैंने उसे बात भी किये उससे वह क्या है कि यह फोटो दिखाकर उसे अर्जेंटली उठाकर लाने को क अबे मोटे इतनी सारी पी चुका अभी तक याद नहीं आ है आपको देखकर मुझे अपने दादा जी की याद आ रही है बिलकुल तुमारी तरह पूरी की पूरी बोतल पिलाते थे चकने के लिए बिस्किट खिलाया करते थे चोटे चोटे बाई क्या का बिस्किट चकने में बिस्किट खिलाते थे यहां बैठ कर पीने से याद नहीं आ रहा है जूले पर चलते हैं कि क्या हुआ याताश्त आ गई बताओ ना नहीं गई क्या गई अगर फोटो गवादी तो तेरी जान ले लूँगा बाई बिल गई से मेरा बाई आ दारी भी है इसकी उसे तो कोई जानता नहीं बाई इसे डूनेंगे तो कम से कम कुछ लोग बतातो देंगे बाई बाई जी आप यहां कियो किसी और को याद कर रही थी वाली के आप भी पंच मार रहे हैं भगवान जी जब से पैदा हो आँ तब से पंच मार रहा हूं इसमें कौन सी बड़ी बात है पापा यह है मेरी लाखों में एक भगतिन भगवान जी पारवती मम्मी नहीं आई आपके साथ गणेश इसका जवाब दे दरसल मम्मी इस वक्त सीरियसली सीरियल देख रही है डिस्टब किया तो सीरियस हो जाएंगी इसलिए साइलेंट लिए आप लोगों के यहां भी आपके डैड़ी इसे हाइज जंप क्यों कर रहे है तुमने गरेश को ऐसा वैसा कहा तुमने इनके भक्त की बुराई की है इसलिए इनको हाइज भी पी हो गया है पापा का परम भक्त है वो उस गनेश को इस गनेश से ज्यादा प्यार करते हैं यह डैट की तीन आंखे है ल मेरा पावर रिवर्स हो गया है मैं बिना पावर का ट्रांसफोर्मर बन गया हूं मेरा पूरा प्राइब करने के लिए तुम्हें काम करना होगा वो क्या है भगवान जी उस गनेश की खूप सवा करके उसकी तवियत को साधारन कर दो यदि उसके हाथ पैर ठीक हो गए तो म नहीं है तुमारी ममी ने मैसेज बजाए चलो चलते हैं आप लोग भी सेल फोन से इस्तमाल करते हैं ओनली आइफोन तुम पल्टो तो हम कायब हो जाएंगे आप कैसे जाएंगे भगवान जी चुहे पर बैठके जाएंगे आज चुहा तो छुट्टी पर गया हुआ है इसलि सब्सक्राइब करते हैं तो आप क्या करने का इराता है मैं आपकी सेवा करके आपको पहले जैसा बिल्कुल ठीक कर दूँगी कैसे करोगी आज से मैं आपको चलने की प्राक्टिस करवाओंगी ठीक है आपको खाना भी अपने हाथों से खिलाओंगी माखा लोंगा तो फिर ग्राइंडर कहा है वहाँ पढ़ा है देखो ना यह ग्राइंडर है मेरी मॉम ट्रेंड फॉलो करती ट्रेडिशन फॉलो करती है इसलिए यह मिक्सी है यह वाशिंग मशीन है विद्वाटर टैंक और यह वाक्यूम क्लीनर शुरुवात क्लीनिंग से करें अगर मेरी मा इसे काम करते वे देखती तो इसे अपने घर की बहु समझती अहां अरे अरे उपर वाला देता है तो चप्र फार के देता है एक यू वेल्कम आपके हाथ पैर को कुछ भी नहीं हुआ था क्या है कि आपको गिरते हुए देखा ना तो शौक ट्रीट्मेंट से ठीक हो गया और दौड़ते हुए आपको बचाने आ गया हलो है तुम मुझे भूल गई लेकिन मैं तुम्हें नहीं भूला तुम्हारे दोस्त तुम्हारा व से मारना चाहिए चला जा तुम्हार गई यह मुझे बचने के लिए यह तुझे साथ लेके आए क्या मैं लेडीज के लापड़े में पढ़ता तुम्हाबत में सब्सक्राइब भाई यह तुम क्या पूछ मत बोलो अपना मामला खुद ही निप्टाओ चलो आजाओ यह इन मैंने इनसे कोई सेवायवा नहीं करवाई है बलकि यह एक मार्शलाट की ट्रेनिंग का एहम हिस्सा है मर्द इंस्टिट्यूट में जाके मार्शलाट सीखता है लेकिन और तों को वहाँ जाने की जरूत नहीं है फाइट सीखने के लिए घर में ही सब कुछ है जैसे सील के लिए आज बाए हात का चाटा मारे चोईस तुम्हारी है आजा कि येज कि यावा तुम तो शूपर वोमन निकली और तुम चानते हो तुम सूपरमान हो मैं क्या कह रहा हूं और तुम क्या कह रही हो हम दोनों सूपर की बारे में ही बात करें हैं मेरा डायलोग मुझ पर ही क्यों बैरागी आज तो बहुत कुछ नजर आ रहा है आज सुबह एक नमूना मिला जो अपने आपको बैरागी का आदमी कहता था वो मुझे ही धंगा कर पैसे ले कर देना था अपने ही नाम के खाफ से मुझे डरना अच्छा लगा बगवान कैसा होता है ये तो आइडिया ल किसी भी चीज में नहीं मिलता स्वामी सत्या इधर देख बहरागी किसने तुम्हारा स्केच बनाया है किसने बनाया ये पता लगा उसका अलो ये सब क्या हो रहा है सर क्या हुआ मुझे एक आदमी ने बहरागी का फोटो दिखाया और मुझे पूछने लगा कि बहरागी कौन है मेरी परिक्षा लेने के लिए आप इने किसी को भेजा था क्या तो पागल हो गया है क्या मैं किसी को क्यों भेजूंगा वो अभी कहां मिलेगा मुझे नहीं पता है उसे देखेगा तो पैचान लेगा ना हाँ पैचान कहां कनक राज की दुकान के पास बैरागी को सिगरेट पीते हुए हमारे आदमी ने इसी जगे देखा था यहीं उसने मुझे फोटो दिखाई थे उसे यहीं कहीं होना चाहिए उसे आस-पास कहीं ढूनेंगे तो वो जरूर मिल जाएगा कि वहां पर बड़ी पब्ली के कट्टी है चल गया रहा है वो एक आदमी का स्केश बन वा रहा है कहता है कि जो उस आदमी के बारे में बताएगा उसे वह पचास जार देगा पचास हजार हट रहे हट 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 यह लागा आप उनकाए कोई धंदो कोई चंदो मेरा राज चलते है भाई जंगे क्या है अब ही वह स्केश बना रहा है बाद में देखकर बता देना बता देता हूं पच्छास हजार रेडी कर ले मैरागी का आदमी हूं चल ले चल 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 आहाहा हाहा अराभ आहाहा अ हाँ, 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 बिलकुल, यह ही है वो, उस दिनिसी को मैंने देखा दो, वो देखो उधर, वह ही है वो, हाँ, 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 बोलो भाई, कल तक उस फोटो वाले को सिर्फ मैं अकिला ढून रहा था, लेकिन आब उसे पचास लोग ढून रहे हैं, पीशे देख पुरी बारात खड़िये, तुने जो जगे बताई, वहाँ तो देख लिया, अगर तुझे कहीं दिखाए दे, तो बिना लापरवाई किये, सीधा फोन करना, तुना नमबर लिख ले मेरा, अबे तुझे बोलने हैं, नमबर लिख, 897-818 हलो, कौन? तुम्हारा फ्रेंड हो मैं, फ्रेंड? हम दोनों का दुश्मन जब एक ही है, तो मैं तुम्हारा फ्रेंड ही हुआ ना? कौन दुश्मन? मैरा आगी, जैसे तुम उसे मारना चाते हो, मैं भी उसे मारना चाता हूँ, मगर हिम्मत नहीं है उसे मारने की, तुझे तो बस इतना ही पता है कि वो कैसा दिखता है बगर वो कहां रहता है ये भी मुझे मालुक है वो अपने सारे डील्स पहाड के उपर ही करता है और डील के लिए वो अल्रेडी निकल चुका है एक सवा घंटे में वो वहां पहुच जाएगा बहरागी तुम्हाए मारने वाला बैच वही है वही है बहरागी तुम्हारी फोटो लेकर अड़क्वारी करने वाला एए उस बहरागी को मारने के लिए मैंने अपने बाप की कुलाडी पर धार करवाई है इसकी बाडी लेंग्वेज चेंज हो गई है इसका मतलब वही है वो पहरागी पहले उसे फिर बाद में इसे भी खत्म कर देंगे वो खुद मौत के पास भाग कर आ रहे मेरागी मेरे एक वार से दस करदने कटेंगी तो डर जाएगा अपनी आँखें बंद कर ले सत्या वो खुद वो खुद ए वो खुदो फुद उना, पास दो खुद वा खुद जाएगा वो खुद एटए़ वो खुद तुद एक्र गल्सकारप्वे इस आवगा प्नी सरेक ऑाओे वोगे। अदनि अन आवि रहा हुआ कर दोुकुक। कर दो चो बग। उर्खेक्पट जहां पीजा सबस्टेदान अर्खेक्पट मैं! एको! एको! उर्खवोर! एको! कि इतने लोग तुझे मारने के लिए ढून रहें पर भी तू सही सलामत है यह देगिन का क्या हाल बनाया मैं कि आज के बाद तेरे उपर कोई भी आँख उठाने की कोशिश करेगा तो उसका यही अशर करूंगा परलोग पहुचा दूंगा उसको क्या है कि अगर मेरी कोई छोटी सी भी मदद करता है तो मैं उसकी लाइफ सेट कर देता हूं और तूने मेरी कोई मामूली हेल्प नहीं क लाइब देखता जाए ये तेरी रक्षा करेगा बैटा है कि अजीरे उसके लिए किया क्या है मुझे बिना बताये तुमने उसकी कोई मदद की मैं कोई संत्त नहीं हूं जो मदद करूँगा मैं एक गुंडा हूँ लेकिन उसे देख करके तो ऐसा लगता है कि उसकी कोई बहुत बड़ी वज़ा है वो जिससे मिलता है जिससे उसकी जान पहचान है और जो भी उसके रिष्टेदार हैं उन्हें यहां लेकर आओ इंस्टिटूट खोलने के बाद ज्वाइन होने के लिए इतने सारे लोग पहली बार आए हैं वैरागी भाई ने बुलाया है चलो जैकी चैन शारुखान और मैं कहीं नहीं जाते उन्हें ही यहां लेकर आओ घर-घर जाकर के सिखाने वाला मैं कोई सेफ मास्टर नहीं हूं गया देखो समुंद्र के पास तुम गये तो मज़े आएगा और वहीं समुंद्र अगर तुम्हारे पास आएगा तो सजा वैसे वी तुम्हें मास्ञा की क्या जूरत वार्म उप करने से पहले तुम आप हो और वो मेरा नाम सुनके डर जाता है पागल कहींगा यही है वैरागी अगर यह वैरागी है तो मैं बिल ला देनू समझा मुझे तुम्हारी बात समझ में आ गई भाई तेरा ओफिस बॉय गणेश कहां है अरे बाबरे तुम्हें भी परिशान किया एक बाल बताओ भाई यहां होता है और अटोमैटिक नेटवर्क वहीं पकड़ता अगर उसकी लबर को एक छोटी से भी खरोच आ जाती है तो वह वहां जरूर पहुच जाता है अभी वह लड़की का तुश्टों से दूर रहा करो अरे रहा करो अरे रहा करो भाई यही है गनेश की लबर का घर उसके खुबसूरती की जितनी तारी को रोपनी कम है उसकी तांगे केले के तने जैसी है उसके लिफ्स गुलाब के फूलों के जैसे खिले हुए है आप कुछ भी करो उस गरेश को खत्म कर दो और इस रड़की का हाथ मेरे हाथ पे देदा भाईया कि वह सच बोल रही है क्या मैं जिसको लाइग मार रहा हूं वह सांड की बहन है मेरी बहन से कोई प्यार करता है ये बात तुम लोगों को पता होती हुए भी मुझसे छुपी रही इसका जवाब है तुम्हारे पाप जो जा तू जिसे प्यार करती है उसे भूल जा बहुत जी लिया मार डालूं का उसे इसके अपने बाप को नहीं छुड़ा तुम मेरा क्या हाल करेगा अरे बाबरे भाई सारी भाई कसंसे मुझे नहीं पता था कि वह आपकी बहन है कुछ मुझसे गलत निकल गया तो माप करता हूं क्यों बैरागी इसे खत्म कर दूं किया क्या बग रहा है तुम्हारी मेरी म कि नहीं छोड़ूंगा मैं उसे है कि अ कि अ इस बार मैं यहां आपके लिए नहीं आया हूं तुम्हें फोन करके मैंने ही बुलाया है कि तुम जिसे प्यार करते हो वो मेरी बेटी है कि तुम जिस बैरागी को ढूंड रहे हो वो उसकी बहन है मतलब बैरागी आपका बेटा है वो क्या है यह जानने के लिए तुम्हें पास्ट जानना होगा तुम्हारी एक बेटी है ना कहा है वो हमारी बेटी हमारी तो भी शादी हुई हमारी बेटी कहां से आ जाएगी तुम्हारी शादी हुए आठ साल हो गए और तुम्हारी बेटी को हुए साथ साल हुए लगता है पागल खाने से सिधे यहीं आया है चलो हमारी शादी को आठ स सेलेक किया है, फ्यूचर में वो मेरे रास्ते का रुकावट बन सकती है, इसलिए आज से तुम दोनों ही उसके माबाप हो, उसकी परवरिश अच्छी तरह से करना, तुम्हारी जरूरते पूरी होती रहेंगी, वरना बैरागी को देखने वाला आज तक जिन्दा नहीं वचा हमारी बेटी कहा है, इस तरह सहस्तरा के साथ साथ ये सारी दौलत भी मुझे मिली, जो कुछ भी है सहस्तरा के वज़े से, उसने आज तक मुझसे कभी कुछ नहीं मागा, सिर्फ तुम्हारे अलावा, उसे कहीं दूर लेकर चले जाओ बेटा, और शांती से अपना जीवन क्योंकि पहरागी कितना खतरनाख है, ये मुझसे ज़्यादा कोई नहीं जानता, शेहस्तरा तुम्हारे इंतिजार कर रही है, क्यों भाई, मुझी को ढूंड रहे हो ना, कितनी तकलिफ क्यों ले रहे हो, एक कॉल कर लिया हो ता मैं खुद आ जाता है, कल सुभा, एंटियार सेंटर के सामने, सावित्री होटल में मिल लेते, जल्दी आना, नाश्ता साथ में करेंगे, मेरा कि बष्णता सम्ना, जल्दी आना, येँा मेरा की तो ठाय हम एंथा हो? क्यों इंयों… वेरा की, वेरा के, बहरा की, बहरा की, बहरा की.. वेरा की! बागो बागो का मेरागी का अद्म हो? यए है मेरागी भाई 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 एक चुप करई तब लोग्स बाई भाई ऐब हब को अलादों ऐसे घुर के क्या देख रहा हो बताना चाहिए था ना किया अप्ता बेलागी है अपे घुल वाई था चुप करांड थे श्का फून कि यह वाले जंक्षन पर तुम्हारा पोस्टर लगाने की टेंशन में आजाओ ना भाई वहां से हिलना मत मैं अभी आ रहा हूं नहीं वहरागी पूरी सिटी में लोग आज तुम्हें पहचान पा रहे हैं यह सब उसी की प्लानी की वज़ासे है उसे जो भी करना था कर चुक है राइट हो या रॉंग मुझे नहीं पता लेकिन हरे कौटो पर तुमारी फोटो लगा दें कहा है तू में चाहराय पर तुमारी फोटो देख्के लोग सीटी बजा रहे हैं मुझे बड़ा मसा आ रहा है कि मैं पहुच गया तू अरे पले तेरा ध्यान किदर है भाई कि मैंने कहा पले तेरा ध्यान किदर है भाई को पकड़ने के लिए इसने मेरे को ही उल्लू बना लिए यह पोस्टर निकला हीरो ऐसा ही लगा ना भाई फोटो हो जाए यह मोटे तू भी आजा भाई अब यह फोटो को मैं इंटरनेट पे डाल दूँगा तो इंटरनाशनल लेवल पे फेमस हो जाओगे ट्वीटर में ट्विट्स होंगे फेस्बुक पर लाइक्स होंगे वाट्स इसके बाद तो तुमारी वाट लग जाएगी पत्तब इतने फेमस हो जाओगे कि हर जगा बैरागी ऐसे शेर की तरह खड़ा हुआ मिलेगा बाई आपको पता है लोग कवर पीच पर रहना चाहते हैं और आप हो की लास्ट पीच पर ऐसे खड़े हो यह मुझे अच्छा न लगता है तू क्या बकरा है मेरी समझ में कुछ भी नहीं आ रहा कब बचाई थी मैंने तेरी जान अब भूल गए बाई आज से ठीक 15 साल पहले उस जापानी गार्डन में उस भवानी के साथ मेरी नोगजोग हो गई थी उस दिन क्या हुआ था कि मुझे मारने की हिम्मत किसने की मैं नहीं मार आंकर सॉरी बॉल दे दीजिए क्या हो आंकर सिर्फ सॉरी बॉलने से बात खताब हो गई तो सॉरी क्या रहा है तो इसे क्यों मार रहे हो तो कौन हरे मैं इसका फ्रेंड हूँ गोना मेरे पैर पर चोट लगी थी तब इसने बैंडेज बांदी थी इसे कुछ मत क्याना छोटी सी तो चोट लगी है दवा लगा लो ठीक हो जाएगी एसे नूब लेकर आ स्वрут डूब हो जानता है क्याया नहीं जानता हूं और अगर जानता थी आसे बात करते अगर इसे कुछफ भी किया तो चुपνेजी रहोगा है माय ने उसे मारा क्या कर लेगा तू अभी कुछ नहीं करूंगा और जब मैं पढ़ा हो जाँए और तु बुरा हो जाएगा अ अब मैं आकर तुझे मारूंगा तू कैसे बड़ा होगा मैं तुझे अभी खतम कर दूँगा तो इसे इस चांटो इस लोगों को मार मार कर तुम बैड मैं बने लेकिन मेरे लिए गौड मैंड बने कि अब किसी को भी मारने से पहले उसके आसपास वाले को पहले मारूंगा रोपो रोपो आजव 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 अरे गणेश सुनो मैंने बैंगलूरू के लिए टिकेट बुक किया है बैरागी कहने से पहले तुम दोनों यहां से चले जाओ इसका टिकट भी बुक कर लें अग तेरी बैन मुझसे प्यार करती है भागने की सोच रही है मेरे साथ हिम्मद है तो रोक ले मैं ऐसा कहूंगा यही सोच रहे हो ना सैस्त्रा तुमारी बैन है यह पता चलते ही मैंने अपने लब को लॉक अप में डाला और इसके साथ जूबी मेमरीस थी उसे डिलीट कर दिय तेरी बैन से ज्यादा मुझे तुछ से प्यार है अभी तक नहीं समझा तेरे लिए अपने प्यार को कुर्बान किया मेरे लिए तु बहुत ज्यादा इंपोर्टन्ट है लव मेरे लिए आम है और तू मेरे लिए खास है तेरी लाइफ तू मुझे सौफ दे दिंका चिका पिछले 15 सालों से जो वैरागी आज तक कभी किसी को नजर नहीं आया आज वही बैरागी हर किसी को नजर आ मार दूंगा उसे उसे मारने से पहले उस गनेश को मारना चाहिए उस कमीने की वज़े से बैरागी मिसा गया इस बार दोनों को एक साथ खतम कर दूगा फैन का स्विच ऑन करो भाई मेरे लिए एक बार आउन करो भाई इस फैन को तो चालो नहीं कर पार है और वो तो बैरागी का फैन है उससे कैसे मारोगे भाई चुप चाप टैबलेट कर लो उन दोनों की मौत मेरे ही हातों आगी नसीब खराब होता है तम ऐसा ही होता है कभी टॉर्च लाइट के जैसे किसी को नहीं दिखाई देता था लेकिन अब स्ट्रीट लाइट के जैसे रोड़ पर आ गया देखा भाई तुम्हारे बाहर आते ही हर तरफ खामोशी छा गई कववा भी काउं काउं करके उड़ गया पेकिन जाते जाते वो मुझे कुछ बता गया है उसका और तुम्हारा जरूर कोई लिंक है अब क्योंकि कववा शनीदेव का वाहन है पहले यह आया तो शनीदेव भी आएंगे बेरागी बाहर आके पूरे शहर में घुम रहा है अभी तक उसे किसी ने क्यों पकड़ पाएंगे उसे पकड़ने के लिए दिल्ली से एक विशेश आफिसर आ रहे हैं उनका नाम है केक कटपा पुलिस की वर्दी में साथ-चाथ शेर हो उनकी एंट्री के बा बैरागी हिरन तब तक जिन्दा रहता है जब तक शेर से सामना नहीं होता शेर के सामने आते ही खेल खत्म अगर मैंने खोली चलानी शुरू कर दी तो शंशान में जगें कंपड़ जाएगी अभी तक मैं 999 में काउंटर कर चुका हूँ अरु यह कोई MRP है जो बार-बार अब आएसे ही काउंटर पे होता है इंकाउंटर जब मैं बोलता हूं तो सबको अपना मुझ बंद रखना चाहिए एक दम खामूश एक बार जब मैं स्क्रीन पे आता हूं तो राइटर की लाइनों के जगा अपनी लाइने बोलता हूं समझ मैं आया कि लहीं यू आर अंड सब्सक्राइब करें अपनी पोस्टर पर मैं अपनी फोटो लगाऊंगा तो क्या मैं सलमान खान मन जाऊंगा लॉजिक है तो यह कौन है भाई राजू बैसिकली अनावरम के सेटल हो गए चिनावरम पर यह रहाधार काट यह वोटर काट पैन काट हो तो यह तो सस्प्य भाई राजू है इसके पीछे गुंडे लोग भूम रहे थे यह सीची टीवी कैबरा पे रेकॉर्ड हो गया है और रेकॉर्ड को कोई बदल नहीं सकता है इनकी जॉइंट फैमिली है माँ बाप चाचा चाची मामा मामी साला साली बड़े भाई छोटे भाई भांजा और भती जे आप आप हैरान हो जाएंगे बहुत बड़ी फैमिली इनकी इतने लोगों को फैमिली नहीं कहते हैं मुह सर देखिए यही है इनका घर भाई राजू ब्रिंदाम मेकनिक का काम करने वाले का इतना बड़ा घर वो क्या है ना भाई दिन में पंक्चर बनाते और नाइट में वेंचर करते अगर घर में इसकी फैमिली नहीं मिली ना तो तेरे भाई को शेहर में दोड़ा दोड़ा कर मारूंगा यह बैरागी है यह भाई राजू अभी पता चल जाएगा चलो अंदर मुर्गा गया तेरी परोसन का अरे चुप हो जाँ ऐसा बिसुरा गायक मने आस तक नहीं देखा वाले में तू शंकर कुमारू साथ दिखने में तो गोल मटोल गरनेश जी के जैसा है इसका नाम शंकर किसने रखा इसकी मा शंकर जी की फिल्म देख रहे थी उसी वक्ति यह पैदा हो गया सर यह लोग कभी है सर राजा राम मोहन राम सीता राम रोट पर जाडू लगाने वाले जैसे दिख रहे हैं कभी कैसे होगा सर दिखने में ऐसे बाकी बहुत इज़दार यह सहाब डॉक्तर है यह सर आइम डॉक्तर मनोहर नाइडू नुमरोलोजिस्स दर असल यह नियूरोलोजिस्स इनकी जबान के सल्दिए अरे जा भाई हलो जीवार पुरा बाहर बाहर है जिवार पिछलता है मौश्टर तक तक है यह समझ गया क्रिकेटर के साथ इंगिनिय यह लेडीज लेडीज पराय मर्दों के सामने आती नहीं बहुत ही और्थोडॉक्स वो लोग और्थोडॉक्स है तो मैं मैट्बैक्स हुआ हम सब एक यह फैमिली की लेडीज है तुमसे पूछा क्या तर असल पुलिस के सामने सच बुलना पड़ता है अब यह क्या है लगता है जैसे आएपियल जिद कर आये हो और यह आरती लेकर आए वो क्या हैनना सर हुआ इतनी होका सब्सक्रीन तकर आइं इसलिए रहती उतार रही है अब यह लोग कौन है भाई के मदर और फादर है तो यह लोग कौन है बड़ी माँ बड़े पापा वो लुक स्मॉल मदर पापा मतलब चाचा चाचा बिल्कुल सही पकड़े होसा तुने अच्छा मैच किया यह कौन है बिजली के खंबे के जैसा हमेशा इसके पीछे क्यों ख अच्छा एक बात बता इतने सारे लोग अचानक यहां क्यों आए शादी के लिए साइन किसकी भाई की इसकी जब बख्वास कर रहा है इसे कौन अपनी लड़की देखा यह डालनू क्या अब यह क्या बोल रहा है यह कह रहा है एसी डाल दू क्या नरसल क्या है आपको कोने वाले पती सर अहां यह क्या है यह तो बहुत शर्मा रही है लब मेरे जना नहीं यहां कोई भी एक भी रिष्टादार नहीं है इस घर का नौकर अगर मैंने जुबान खोल दी तो तेरा काम तमाम हो जागा आपको जो भी इंफोर्मेशन चाहिए मुझसे पूचा मैं पहले नीचे उत्रों तो मैं क्या बताने जा रहा था चाय पीते पीते में आपको बताता हूं यह क्या है लेमन टी सर तेथी शकल के जैसा घट्या है आप पीलो सर मैं तुझे बताता हूं कि चाय कैसे बनानी चाहिए आधा लिटर दूद लेकर उसे गैस पर रख दो उसमे अधरक को ठाल के उसे पाका के अच्छी तरह से पियोगे ना वर्ल्लक जीतने जैसी मिलेगी अच तू कुछ सच बताने वाला था ना अच्छा वो नहीं कुछ और सच बताने वाला था ना इसे होनों मेरे मारने के बाद साउंड ऐसा ही होता हैं तुम्हें पता है हमारे मास्टर हैं मैं कर गिरा तो ऐसे बात करेंगा थर्ड फ्लोर से गिरा था सब्सक्राइब करके दिखाता हूं अब आपकी समझ में आ गया ना यह बैरागी नहीं भाई राजू यह क्लियर हो गया ना अब आप जा सकते हैं तुने जाने को बोला इसलिए नहीं जा रहा हूं यहां वापस आने क सब मर जाएंगे लाइन हाल्टेट अहां चलो है हट चलो सर भाई आपको लगता है मने यह सब कट्टापास दर के किया है बिल्कुल नहीं मुझे अच्छा नहीं लगता आप इस तरह अकेले रहते हैं इसलिए आपके लिए फैमिली सेट कर दिए कि मेरे भाईया पहले इस कार में कभी नहीं आये थे सब तुमारी वज़े से हुआ है आम सो हापी तो इस मौके पर तुम्हें एक ट्रीट दू कैसी ट्रीट यानि मुझे लगा खाने की या पीने की होगी लेगने दो बहुत बारू ट्रीट थे कोई देख लेता तो अब त लेकिन मैं तो समझा था कि ब्रेक अप हो गया है ये यन यू अब लॉब लोख अप ए थेर इस नो ब्रेक अप हम नाचरे मयूरी अरे नाचरे मयूरी नाचरे तुम सब लोग यहां पर क्या करने आयो अरे भाई वो गनेश आना वो अपन के पास आया था अपन से बात करने के लिए क्या बोला उसने तुम सब को यहां इसलिए बुलाया गया है कि बहरागी भाई तुमसे बात करना चाहते फिर क्या बोला बाई उसने बोला क्या वही तो क्या बोला उसने उस बैकड्राउंड म्यूजिक में कुछ सुनाई ने दिया तो तुम लोग रोई क्यों थे उस म्यूजिक में मस्त शील था बाई यहां यह बैकड्राउंड म्यूजिक नमस्ते मास्टर जी आजा सेनु आजा माजी कैसी आप मैं ठीक हूं बेटा हम गाउं से आ रहे हैं यह जानकर भी हमारा बेटा हमें स्टेशन लेने नहीं आया इस बात से मुझे बड़ी खुशी है क्यों मास्टर जी मैं चारा प्रेम कर भी लगा लडखी के साथ बीज़ी होगा बीजी है यह तो सही और लड़की के साथ नहीं बहरागी के सथ बहरागी के साथ बहरागी मतलब वह अभी तक कुछ बहरागी को भूल utan यह आपने बचमन में वह कहाने सूनाई थी जीटि ऑ कब उतर की आज उसी कहाने पर फिल्म मना रहा है वहरागी ने उसकी जान बचाई ये बात उसके दिल पर असर कर गई थी और उसकी तस्वेर लेकर उसकी हेल्प करने के लिए घूमता फिर रहा था इसे अवाइड करने के लिए मैं अपनी ट्रांसवर लेकर भद्राचलम चला चैनल चेंज करो मुझे मेरा सेरी लेखना है मेरा चैनल लगा पहले मेरा चैनल नहीं लगा जल्दी लगा क्या कर रहा है पाट नी सुनता प्लीज आंकल सत्या इसी वक्त इन सबको बाहर निकालो वरना मार डालूंगा सबको गुश्तिन और चेलो बैरागी अगर अधरा मिटी में मिल जाएगा और तू ही उसे बैरागी बनाकर बाहर लेकर आया और तूने ही उसे भाई राजू बनाकर उसकी फैमिली भी बनाई अब आगे तो क्या करने वाला है बताता चेर को घास खिलाओगे तो नहीं खाएगा खिलाने वाले को खा जाएगा आखिर तो ऐसा क्यूं कर रहा है आपने स्टिस्फैक्शन के यार तेरा स्टिस्फैक्शन फैक्शन से भी जादा डरावना लग रहा है ओ देख यह सब बहुत हो गया अब बंद कर यह सब खाथी प्लान बनाया है वो सब मैंना बतातूंगा मैं विजा के बहरागी बही को बताता हूं अब भी बताता हूं उधर गणेश तुमहारी जिंदगी के साथ खेल रहा है और तुम यहां बच्चों के साथ खेले में लगे हुए हो पंगल तु यहां पर क्या कर रहा है यह मामू बंदकर अपना बौपू तुम्हारे साथ ग्रश क्या करना चाहता है तुम्हें कुछ पता भी है तो घ्रना क्या चाहता है तू मानासा हिसे ताइम बच जाता है जेस्ट विद्टेश चेम अई हलो आप मांसा रिसरॉट जा जाएयं के तो रेंक फ्री मेम्साज प्रीम ठीक्ति प्री स वार्ण मतलब टोटल फ्री बोलो मैं कब आओ आपको जब मूड हो तब आजाईए मूड आउट हो तो चले जाए और रास्ते में कार में हूँ फोन रखो में पहुंचा है क्यों भाई मुझे क्यों बूला है मुझसे कुछ काम था अब तू ही तो मुझे कुछ बताने वाला था हां ब कटपका का फोन आहार रहां इससे फोन करता हूं असका बाद मौनिंग होता है इस कटपके का नाम सुनते यह पानी नहीं पीते आपका नाम सुनके क्यों पियेगा जब प्यास लगे कि तब पिये गाँ कहा हो घर में ही ना आप अब अब हम भी बिलकूल मत आये गा हम लोग कहाँ सुबस बस हारे मर्द लोग वॉकिंग करके फिर जॉगिंग करके अभी आपके साथ फोन पर टॉकिंग करके बाजार में बस एंट्री कर रहें इस बड़ा कंफ्यूजिंग है आपको मिल नहीं पाएगा बैजार के हर एक बाजार को मैं जानता हूं तुम लोग कहाँ य इस्ट की तरफ जाके एक्जाक्ली राइट लेना होगा वहां पर कौन सा बाजार है वहां एक चाइना बाजार है वहां से यूटन ले लिजी फिश मार्केट आएगा एक पचीस केजी मचली लेकर आऊं क्या वेजिटेरियन मचली कैसे खा सकते हैं अरे इसने तो जबरदस लोग अब दिखाई दे रहे हैं आप आपके पीछे हैं सर कहा हो तुम आप कहा देख रहे हैं सर आगे देख रहा हूं पीछे हैं तो आप आगे देख रहे हैं अरे पीछे देखिये ना कहां पीछे यहां भी नहीं हो आप कहां देख रहे हैं सर पीछे घुमकर आगे देख रहा हूं आपको आगे देखने के लावा पीछे देखना नहीं आता है क्या मुझे क्या तुम उल्लू समझ रहे हो कट पाप पीछे मुड़के देखिया कटपपा जी है ना अभी तो तुम लोग यहां नहीं थे आप आगे देख रहे हैं इसलिए मैं आपको दिखाई नहीं दे रहे हैं आप पीछे मुड़कर देखा तो दिखाई दिए हाथ में थैली देखकर तो यकिन करो सर हम तो और बाजार में आये हो यह चोर बाजार लग रहा है जबान सम्हाली इंसपेक्टर यह क्या कह रहा है फेज देख कर प्रफिशन ड्रेस देख कर डेफिनिशन I is the current identification जसे यह देखकर जस्टिफिकेशन रॉंग है फिर्स्ट वरिफिकेशन नेक्स्ट कन्फरमेशन उसके लाद नोटिफिकेशन आई डोंट लाइक दिस काइंड आफ कन्फरन्टेशन इफ यॉर पुटिंग में इरिटेशन माइंगर विल बिकम सेंसेशन इस्टॉप यॉर पर इदेवाला नहीं लग रहा है लुदी और कटड़ी का आपस में रिष्टा रहते हैं अगर उनके बीच को रिष्टा है क्या तो कैसी बात कर रहा है तो क्या कह रहा है तेरी समझ में आरा मतलब यह खूनी नहीं भोला है मैं कैसे यकीन करूं हमारे भाइराजू इतने भ तो थमसब या सेवन अब समझ लेंगे सर भाई को सरफ खाने से मतलब है पीने से इनका कोई लेना देना नहीं है गुण शेकर से गुण विनायक से विने और इन दोनों को आपस में मिला दिया जाय तब बनते हैं भाई न्यूस कवरे से ज्यादा तो इसे कवर किये जा रहा यह बैरागी है यह भाई राजू मैं अभी साबित करता हूं है अगर तुझे बैरागी को मारना है तो में सबजी बाजार में आ जाओ अब जी अब क्लियर हो जाएगा अगर इसने हथियार उठाया तो कंफर्म हो जाएगा यह बैरागी है उसके बाद खेल खत्म सुना अभी तलवार उठाओगे तो कंफर्म हो जाएगा तुम बैरागी हो यह क्या सर यह अपनी पुलिस अकैडवी की तरह भाग रहे हैं है यहां सिर्फ चार पुलिस है वहां 400 पुलिस मिलेगी पहजान लिया तो काम तमाम कर दो जो तक तक तुझे मार नहीं दूगा यह पीछा नहीं चाहूगा हुथ करद अ फो ठो कुछ तो डिस आराए र्लोप चुट अबता है क् tunnels जिस दो जाँ अप्यूंट कुट एἵ Pacific जाँ हाँ कुछ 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 depreciates कर दिप कि अष्छ चुछ तो व ऐust बुद व चे क्या देख रहा हुदु देख रहा हूं कि पेंडिंग अच्छी है या पेंडिंग करने वाले तू देख लो अबे रोक ले कंट्रोल कर अपनी आखों को पर ना पता नहीं क्या हो जाएगा गड़ड हो जाएगी कंट्रोल क्यों वे यह लड़की तुछ से प्यार करती है और तू इंकार करता है तू दिखने में मेरे जैसा लेकिन है नहीं तू मेरा डुपलिकेट है तो तू ही डबल एक्शन दिखाना ओवर एक्शन ऐसी लड़की को लाइन मारने के लिए लोग लाइन में खड़े रहते हैं और य जान गई खड़े में ऐसी लड़की को खो देगा तो जान का क्या करेगा वाद तो सही है मुझे एक्शन दिखाना होगा अपना एक्शन छोड़ और उसके लक्षन देख सुन पास से दूर जाने के लिए एक मिनिट काफी होता है लेकिन दूर से पास आने के लिए जिन्द क्यों करों ने मैं तुमसे नहीं कह रहा हूं तू लाइन मार रहा है यह भागा के लिए जाओ तूंसे लहीं कह रहा हूं सर्वा बैरागी की जिन्दगी के साथ खेल रहा है और आप इत्मनाम से पेपर चेक कर रहे हैं यह लीजिए सर उसे अभी फोन कीजिए और सब को छोड़ कर आने के लिए कहिए सर क्यों आने के लिए कहूं उससे कहूं कि जो कहानी सुनाई थी वो गलत है तूम सबको पूरे शहर में तहशत फैल जा दी थी और अब उस पुलिस वाले के डर से मुझे भागना पड़ रहा ऐसे ही जलता रहा तो इस वक्त मेरे साथ जो भी कर रहा है वो उससे बहुत भारी पड़ेगा उसकी जिंदगी में मैंने सूनामी नाला दिया तो मेरा नाम नहीं अरे मेरी बात सुन उस गनेश ने इसके साथ जो प्लाइन किया उसे सुनकर तू मेंटल हो जाएगा क्या कहना चाहता है तू इस पागल की बात मत सुनतो अरे नली तुझे बीच में घुशने की ज़रुत नहीं है ऐसे रिटायर गुंडों को अपने साथ रखोगे तो तुमारा जल्दी क्लोज होने वाला है तुम इस उल्फा बेच के साथ घुमना चाहिए जिन्दगी वहतर हो जाएगी सोडा मास्टर नहीं हूँ मैं रि democratic यह तो ठीक है अपनी रंग में जा यह सही बहुना ऑइसे क्या बलो तुमने अब है तू कुछ video कर जा कुछ भी नहीं तुम्हें क्या चाहिए यह व기도 बह eggplant ठीक है जाता हूं भाई आपको यहाँ एक बात बताने के लिए आया था अब जाकर मुझे याल आया है घर में दूद का पैकेट खतम हो गया है छेंघील सब्सक्राइब हर तेरे को तेरे लिए तरह से Вам पाएगा अपने सारे लुईस की बाते मानने लगे और सुपला लगता ही एक कवाली का बैच भाई को छोड़ेगा ने भाई के उचने से पहले इन्हें सुलाता है क्या ने भाई को मारना आया था क्या मेरे होते भी नहीं मार पाएगा मेरे पंच की वालेडिटी बहुत है याद टाइम पर लग जाएगा मैं कैसे मार रहा हूं तुम लोग कैसे ओड़ रहा हूं मेरी समझ में नहीं आ रहा हूं यह टकले मैंनच से सीड़ी चड़कर उपर आया ना शॉटकट से भेज देता हूं तुझे इंजॉय दी एंटी ग्रैविटी इफेक्ट सारी भाई वो कपाली के छोकरे लोग आपको मारने के लिए फिर से आये थे आपको डिस्टरब ना हो इसलिए उन्हें सुला दिया मुझे नहीं गणेश यह सब तुझे मारने आये हैं इन लोगों को मैंने ही बनाया है अगर मैं मर गया तो आपको बचाएगा कौन मैं आपके बैक्बोन जैसा हूं यह सब लाइटली लोग जाव सोजा ओके मैंने बोला सोजा यह मेरे लिए बैक्बोन नहीं बैक्पेन है इसे अभी खत्म करता हूं नेताओं के जहासे में आकर वोट डालने वाला में वोटर नहीं हूं शूटर हूं तुम्हारी याकों का गुस्सा बता रहा है कि तुम्ही बैरागी हो इतने दिनों तक मैं इसी सीन का वेट कर रहा था अब तुम्हारा सीन खत्म हो गया समझे यह तो सिर्फ ढरा रहा था अब तुझे अंदर टालूंगा अपी बर्थ डे टू यू आपी बर्थ डे टू यू माई डियर आप इंग्लिश में वीक है इसलिए मनें हिंदी में लिखा है इन्हीं का बढ़्टे हैं कब वह था इसका जन्म बताता हूं सर हमारे भाई ग उनीसो सटत्तर में साथ वे महीने की सात तारीक को साथ बचकर साथ मिनिट में रोते हुए पाइदा और अब ये तुम सब को रूला रहा है हाठ पे तलवार आखों में गुसा लग रहा जैसे किसी को मारने जा रहा है टिन मारने के लिए नहीं सर कट करने कि लिए किसी क्राइब करने के करने को इतनी दलबार नहीं उठाला था क्या है सर बड़ी ए न cosmos चाहिए और क्यों पर्श्ण चयाहिए जितना भी बड़ा जवाब तेरा सरल होता है तेरा बस चले तो तु दाउद इब्राहिम को भी जौन इब्राहिम बना देगा केक काटने का टाइम हो गया सर भाई काटो ना ऐसे क्यूं देख रहे हो भाई हर साल आप अपने बड़्डे में केक तो काटते ही हो ना कमाउन कट इट अपनी बेहन को और अपनों को पहले केक खिलाते हो ना यह क्या भाई आप और भूल गए नेक्स्ट अपने पैरेंट्स के पैर चुआ और उनके आशिरवाद ले लो जल्दी अरे यह सेंटीमेंट है या मैनेजमेंट है अरेंजमेंट इंजॉइमेंट सार वाई इनको भी खिलाओ गुलेट से तुम्हारी तस्वीर बनाई है मुझे केक और जोग दोनों बिल्कुल पसंद नहीं फिलाल इस वक्त तो तू मुझसे बच गया है लेकिन तुझे ससुराल पहुंचाने के लिए मैं यहां बार-बार आता रहूंगा यह फेकू के रियक्शन से आप रिलेक्स रो जाओ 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 सब जाओ यह बबर शेर यह तेरा कैसा बड़े सेलिबरेशन है तुझे इतना हट्टा कट्टा मजबूत आदमी है लेकिन तुम्हारा दिमाग अभी भी बच्चों जैसा है तुम्हें पता है ना वह तुम्हें कितना बेवकु बना रहा है जा फिर तुम्हें उस बारे में कुछ भी क्या है केक अब तुझों कहेंगा मैं यकीन करूंगा अब बोल है एपी बड़े टू यू बड़े के केब चकलूं किया बटर स्कॉंट मैने उसके डिध डे का पलाइन किया तो उसने मेरा ही बर्थ डे कर दिया मेरी फेलिंग्स से तुसे कोई मतलब ही नहीं उसके मन में ज करके नाटक से मैं परेशान हो चुका हूँ मैं उसे मारना चाहता हूँ पर कुछ और ही हो रहा है उसका गुस्सा बढ़ाने के लिए उसे जबरदस्ट चूट पहुंचानी होगी उसके माब आपको खत्म करता हूँ गाँ पर भी करता है उसक अजनी अजानी हीनोगने आपक और की गुचानी कि दूल बाहता है य मैं अजनी आपको कि यहांती हूं मुझे आने में थोड़ी देर उगी मुझे एबियन कोलेज में एक एक्जाम के इन विजिलेशिटेंग में। के लिए जाना पड़ रहा है तुम कॉलेज में ही आजाओ हम वही से फंक्षन में चले चले चलेंगे है ठीक है वही आजाना ओम गंगंपते नमः ओम जय हो गनेशी जितना जानता हूं उतना ही लिखाओं बाकी का आप समाल लीजेगा भाई आपके पास पर्ची है ना मुझे पता है गनेशी ने भेचा है आपको मुझे भी एक पर्ची दे दीचे ना तरही एक मर दिखाँ दिखाँ भाईया चल्दी देखाँ क्या है थे वह जल्दी होगया तो पिर से एक्शाम देढ़ेगा तो स्टॉप राइटिंग हैंड ओवर यूरा अंसर शेट्स बेटा तुम अभी एक्जाम दे रहे थे ना कहां जाना है पेट्रोल खत्म हो गया लगते आजाओ मेरी गाड़ी में आकर बैठ जाओ क्यों बेटा एक्जाम तो ठीक गया ना क्या हुआ ऐसे क्यों घूर रहे हैं तुम मुझे बहुत देर इंतजार करना पड़ा है अरे बापरे चली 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 वहां की सारी अरेंजमेंट्स हो गई हैं लेकिन इंगेजमेंट रिंग तो हमारे पास है जी क्यों इतनी बूड़ी हो गई है ना ज्यादा वजद नहीं उठाय जाता है असे पकड़े दो बेटा तुम यहां क्या कर रहे हो यह क्या बाई एक्जाम हौल से मैरेज हौल तक आपको गाड़ी में बिठा कर लाया गया अभी यंग हो आपका इंगेजमेंट हो रहा है जरा देखो तो स दूले वालों की तरफ से मेरे माबाब आपको यहां दूला बना कर लेकर आए और मेरा इंगेजमेंट क्यों आप फिर से गारेज ने चले जाए इसलिए आपकी मैरेज सेट की है वर्थडी में जैसे केक काटते है ना वैसे ही टुकड़े टुकड़े कर दूंगा मैं खटम किसको मुझे सेर रात को मुझे सपना आया भाई की दूमदाम से शादी हुई उनके बच्चे हो गया कह रहे थे सुबह तक इनकी शादी नहीं तो मुझे मात देंगे इसकी शादी तैय हो गई बेवनों की और बिखारियों की जब शादी हो सकती है तो इस मुस्टंडे की क्यों नहीं हो सकती बला लड़की का बाप कौन है कि सारे अरेंज्मेंट बिल्कुल पुकता है ना आप ऐसे गया तो आपको कोई दूला नहीं समझेगा शादी में काम करने वाला समझेगा जल्दी से कबड़े बदल और चलो अब देखना यह है कि यह शादी कैसे होगी हा में क्या कहा और यह क्या कह रहा है टाइम हो रहा है दमाद जी कहा है वह रहे है तो यहां पर जितने भी लोग है उन सब पर अपनी नज़र रखो बचकर तुशेर के मूंँ में चा रहा है पता है वो कौन है चीफ नाम है नाग भुषन कुछ भी अगर गढ़ किये तो बूलेट सिधे अंदर वो फायर ब्रैंड है तो मैं फायर एंजीन हूं भाई मिस्टर भाहिराजु अगर अधिस इस माइ फैमिली अधिष नहीं नहीं है वायराजु बीए ए म में एम बीए ए एमकॉम एमसी ए ललवी लाइसी अ यह एलाइसी क्यों है क्या है ना कि एलाइसी एजन्ट का काम करते हुए उन्होंने सारी डिगरी की पड़ाई कर ली आए यह मुझे बहुत पसंद आया एक बार शूट करके देखो प्लीज डारी शादी के बार शूट कर देना आखिर जाएगा कहा यह अमारा घर जमाई बनने वाला है अशा लग रहा है मेरे कोट ले जाने से पहले ही कि तुछे बेडरूम में मारते की कि सी मिस्टर भाई राजु तुम हो की तो मारे डिग्री रिकार लगता है तुम बहुत इंटेलीजेंट हो में में जानता हूं इन अल्यची जाटाने मेरे वह तुम्हारा नौलेजट करने वाला है ओक्वाण वह कुछ भी पूछे आप टेंचन मतले ना वर्ट हम वाई यह नो सिर्फ इन्हें पोल देना बाटि मां समाद लोंगा प्रफ को इंगलिश में क्या क्या थे नो जो राइट अंसर तक पुछिए ना प्ली इंडिन कॉंग्रेस की स्थापना किस ने की अ ओम इंडियन कॉंग्रेस की स्थापना एओ हिूम और येस पीज जब शींद का सीमबल क्या है एस को दो बार सीधा काटी है तो बन जाता डॉलर को भी कट कर रहा है मन में एक सवाल है आपने सारी डिग्रीज तो हासिल कर ली फिर ये अम भी बीबी एसके चोड़ दी भाई को ब्लट से डर लगता है ना प्लोट से डर लगता है अब बस करो ना डाड़ी इंटिवी खत्म करने ओला सब्सक्राइब करने यह सब्सक्राइब करने के बाद सेज़ पर आया हूं यहां कौन सी मुश्किल है बताओ कौन सी स्टेप देखना चाहोगे आज वीना वाला स्टेप दिखाओगे बद करो बद करो बद करो बद करो बद करो बड़ा पुराना स्टेप कर रहे हो भाई अभी नया वाला दिखाएँगे तांस बड़ा असान होता है, तुम तो मेकानिक हो ना, पंक्चर बनाते वक्त रिम निकालकर बोल्ट निकालते हैं ना, पंक्चर बनाते वक्त अवा भरते हैं ना, अलका अलका पिछवाडे को हिलाते रो, ऐसे बस हो गया यह क्या है अड़ा अड़ा दमा जी खाहिव हो गया क्या हो रहा है यह सास्त्रा वो लग भाईया कमार रहे हैं कि मात के पास पेरागी तुम्हारी जान है ना यहां तुम्हारी जान जा रही है जंदी से आजा वर्ना उसकी राश भी नहीं मिलेगी नहीं मिलेगी हैजिए जान है जब से बेड़ी ओरे से प्रेंचे करें से बहा है युल्णार Dwight को भी यूला इंदी, प्रिस नहीं मिलेख भी जेख भी जेख भी कर दो हैजे बहा कर दो जो घ्मेडु़र से जाजे कर दो दो है अ度हा है रहा है रहाऊ każdy जा है वहा है खास savior है कि दिल की धड़कनों के साथ यहीं सोचता रहा कि मैं तुझे कैसे मारू आज मिला है तू सारे हिसाब चुकता करूगा तुझे मारने के लिए मुझे अपने दुश्मन से हाथ मिलाना पड़ा है हेल्प के नाम पे हेल दिखाएगा तू हाँ यह सब मैंने आपको खुश रखने के लिए किया है भाई तू मरेगा तब मुझे खुश ही मिलेगी अब यह मर चुका है इसे भूल जा तू यह क्या किया तूने दोखार हार्ट अटेक से भी टिंजर होता है यह यह तुम्हारा नहीं हमारा है इसके रहते तुझे मारना मुश्किल था इसलिए इसे तेरे ही हातों मैंने आज मरवा दिया अब तेरा काम हो चुका वैरागी अब इस सिटी का मैं हो वैरागी मैं हो वैरागी आई को मुझे मारने का अधिकार है क्योंकि मेरी जान भाई ने ही बचाई है भाई को मुझे मारने का पूरा राइट है क्योंकि में आई क्योंकि मारने का अभाई क्योंकि मारने का अभाई कर दो बरे खकता है ही त त कर दो खजयक त कर दो हर 10 ट वह तॉजब खुब हर मैं आल 7 क्या यह सिक्स पैक बाई तो कपका करके छोड़ चुके हैं तुम तो मुझेट होगा अगर मेरी मौद से ही आपको अगरा खुश ही मिलती है तो मारती ही मुझे भाई एक बार फिर अपने मेरी जान बचाई नहीं प्लीज इसे नेरी हेल्प मत समझो तुम्हें अपना आदमी समझ कर मैंने बचाया है एक बार तुम्हें बचा कर मेरी जिन्दगी प्लैटफॉर्म बन गई है अब मेरा पीछा करना छोड़ दो प्लीज यार प्लीज आपने एक बार फिर से मेरी जान बचा ली है भाई तो आपकी जान बचाने के लिए मैं सोच ये क्या कर तो तो यार तू समस्ता क्यों नहीं इस तरह क्या देख रहा है तो इतने दिनों तेक यही सोच रहा था नहीं कि ये मेरे साथ क्या करेगा इसने तुम्हें पुलिस आफिसर बना दिया कवे का और तुम्हारा कोई लिंक जरूर है तेरी जिन्दगी को प्लैटफॉर्म नहीं यूनिफॉर्म दिया इसने है और यह सब इसने मेरे साथ मिलकर किया है मैं इसका चाचा हूं एक दिन तु उसका पाली गुंडे से डर कर भागा था ना वो तू के रंग पूलिस ग्राउंड में जो कुछ भी तुने किया वह सब फिस्कल टेस्ट था कि तुम जो उस दिन मुझे मारने आए थे एक्जाम के हॉल में वह तुम्हारा रिटेंट टेस्ट था अज सिर्फ तुम्हारी इंगेजमेंट ही नहीं हुई पूलिस इंट्रव्यू भी हुआ डेपार्टमेंट के द्वारा किये गे सारे टेस्ट में तुम फिट हो अभी तुम और मैं सेम डिपार्टमेंट पे हैं ये लो तुम्हारा ट्रेंणिंग ओडर तुमने ये सब क्यो किया उस भावानी को मारने आये थे तब आपने कौन सी ड्रेस पहने थी जरा याद करो ना भाई उस ड्रेस में अप अच्छे लग रहे थे मुझा आप पुलिस वाले हैं लेकिन यहां आने के बाद पता चला कि पुलिस खुद आपको ढूंड रही है आपने मेरी मदद की आपको बना दिया और आपकी जिंदेगी सुधर गई असल में यह तरह साथ क्या करना चाहता तुझे कुछ पता भी है पुलिस बनाना चाहता है तुझे खतम कर दे तुम लोग को देखके वहाँ खुशी हो रही है तुम लोगों के लिए चाय बनाओ क्या वन बाइफ पर उस शक्ति का उपयोग कैसे करना है यह सोच पर निर्वर करता है